करेंगे गीवन क्या गीवन है कि दर सेवन्टीन टर्म एपी एकसीड इन टैन्थ टर्म बाई सेवन्टीन टर्म जो है वो टैन्थ से बढ़ी है कितना सेवन सेवन से बढ़ी है कि अगर मैं बोड़ू सेवन्टीन टर्म अगर आपकी अगर टैन्थ टर्म अगर आपकी हंडेड है तो सेवन्टीन हो जाएगा 107 यह अगर 200 है टैन्थ टर्म तो सेवन्टीन टर्म हो जाएगी 207 मलब हमेशा सेवन्टीन टर्म जो है वो टैन्थ टर्म का 7? क्या है in English? Sechs ज एक्स्थ. Excel एक्सेट. It's there. So... We know that 17th term of AP BC A plus N minus 1D A plus 17 minus 1Od that is a plus 16 d, clear? और यह चीज़ आपको देर, clear? And second, tenth term of a p b a plus 10 minus 1 d that is a plus 9 d. Is per question, 17th term, 17th is an exit of 10th term by 7. 17th term क्या है? 10th term की 7, exit. तब क्या आजाएगा? a plus 16 d is equal to a plus 9 d plus 7. Because in normal difference क्या कितना है? 7. आप यह भी लिख सकते हो या फिर आप यह भी लिख सकते हो? a plus 16 d minus a plus 9 d is equal to 7. यह एक्योदे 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 खिसे? It means 7. A plus 16 d minus plus minus minus plus minus 7. Cancel. 7 d is equal to 7. D is equal to 7 upon 7 that is that is your any doubt sir I have to understand that just that you have a pattern what do you understand 1 and 1 which is a sign in the bottom plus minus this this plus minus got it got it question number 11 which term of AP which term of AP which term of AP 3, 15, 27, 39 will be 132 more than its 54 term मतलब 54 term का जो भी आंसर आएगा 54 का जो भी आंसर आएगा उससे 132 जादा कौनसी टर्म होने वाली ये इस लेंग्विज का मतलब है जोड़ा करना करता है जो मतलब आजा जो जो ञइन हो जुई समझना है जो भी आंसर निकलेगा उससे भी 132 जाना वाला एक्सीड है लग 54 टर्म में जो भी आपका आंसर आने वाला है उसमें 132 जब हम 8 करेंगे उसके बाद हमें यह फाइंड आउट करना है कि वो कौनसी टर्म है जो 54 टर्म का भी 132 एक्स्ट्रा है इसका मतलब आपको सबसे बेले हैं यह फाइट आउट करना है 54 टर्म का आहे कितनी वेल्यू सबसे बेला काम जा करना आपको 54 टर्म की वेल्यू फाइट आउट करना है उसके बाद उसमें कितना आउट करना है 132 उससे जो आएगा उससे हमें ए निकालना है यह वेल्यू कौन उससे टर्म पे आने वाणी है। यह चीज हमको यह आपर निकाल नहीं है। clear? दोबारा इस question को समझा रहा हूँ, भ्यान से समझना को रटना नहीं है। थोड़ी सी language उपन नीचे हो जाएगी विए नए question में आपको समझ में नहीं है कर भ्यान से समझना। which term of the AP? 3, 15, 27, 39, dash, dash, will be 132 more than its 54 term. ऐसी कौनसी term है, जो 54 term का भी 132 extra है। जो 54 term का भी 132 extra है, वो term हमें यहां पर निकाल लोगे। अब 132 extra तो करता है लेकिन यह तो पता लगना ची 54 term का amount कितना है, values कितनी है। जो values आईगी उसके अंदर हम क्या add-on करेंगे? 132, फिर हम anti-value निकाले। 54, 55, 6, 39 में 10 tam Ai लोगे 5,35 अब क्या मेंए, उशे 132 exceeds.... बलब 6,39 PLUS 132 अरह आई, एप यह value जिसको हम भोलेंगे, the last term क्यां बोलने मले .. ? उसमें A की भी value है और D की भी value है तो आपकी kommt n की value । इसमें एप की value ? ज़ए जए खाय है, डिकाले जमी आई सबसे बेल है गीवन question no. 11 है ना गीवन जो है MP वो क्या 3 39 कर्या है गहां मत्पक्राइद कर्याद है यह ज्लाष धीवन फिर्श ट्वाद लिवन यह जा अ्योट अजा है यह सो बीवन what is 54th term, clear, a 54 equal to a plus n minus 1 and a is your 3 and d is your second term, that is 12, 3 plus 54 minus 1 and 12, 3 plus 53 into 12, 3 plus 6, 6, 3, 9, clear, finding term, that is n, which is more than 54th term, finding term n, which is more than 54th term, menu 132, yes, it means, we don't know n, sorry, n to us know, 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 last term, last term is 6, 39 plus 132, that is your exceed, or more, which is 7, 7, 7, so last term, a plus n minus 1 आपको कितना दे रहा है, 7, 7, a3 है, n हमें पता नहीं, d 12 है, 7, 7 बन मां इनस 3, 12, n minus 12, तो यह आओगा, 768 plus 12, यह इंदर चला गया, यह लाइ सुनिक बाद यह आया, इसमें इंदर चला गया, इकपल टू 12N, तो यह आजाएगा 780, इकपल टू N, और N बढ़ा आगया, 780 अपॉन 12, यह 6 and 5, और N इकपल टू 60, 65 टर्म वो है, जिसमें वेल्यू 54 से 132 जार से, clear, point out, short, no, सबसे पहले हमें यह ज्यान होना चाहिए कि हमारी 1 digit क्या होती ही, 4 digit क्या होती ही, 3 digit क्या होती ही, 4 digit क्या होती ही, 5 दिजा से हैं, तो अभी इसमें 3 digit पूछा, 3 digit का मजल होता है, 100 से जागा कर, triple line, अब इसके बीच में हमें यह देखना है कि कौन-कौन सी ऐसी value है, 101 7 से divide, नहीं होती है, 100 से divide, 2 नहीं होती, 3, 4,5 होती, 5, 7 से divide होगी, इसका मतलब first value आपकी होगी 105, अब एवरी 7 गेप है, वो सब values क्या होगी, 7 से divide होगी, 105 उसके बाद 11, सो DB निकल 違य गा अब हमको यह अब रियो मैं क्या 9997 निकल कि 7 वह होगी अब आपको क्या निकाला है एंटर कितनी वेयूस है कितने नंबर्स ऐसे हैं जो 7 से डिवाइड होगी तो कैसे करोगे लास्ट नमका फॉम्डर क्या होता है ए प्लस एन माइनस 1 और D पता चल गया और इन में से लास्ट पता चल जाएगी होगी तो कैस車 होगै क्या निकल लेका है क्या निकले हैं क्या निकलेगा ? ए दिया होगा rien यहां से बता यहां से बता चल गया डी निकाल कहें ? ए जाएगए अ लास्टम मेंने क्यक्ता है लास्ट्पम जो आपको arrive जो कहाहं से निकलेगी ? there जो लास्स विडियो डिवाइड होगी, वो आ जाएगी, तो मुझे बता, अब कौनसी चीज बच्ची इप फॉर्मुले को होगी, जो हमें निकाल लीगी कोई एक वेडियो ऐसी, जो मेसी पे जो हमें निकाल लीगी क्या का चाहिए तो गोवगर है? N पता है. A पता है, D पता है, लास्स पता है. अब बच्चा के N उस फॉर्मुले को सब्रवेट क्या निकल जाएगा? Clear? और स्राइड हो जो हमें देगा. सबसे पेले 105 डिवाइड होगा फिर 112 डिवाइड होगा फिर 119 डिवाइड होगा ऐसे ऐसे करके लास्ट कॉंसी वैडिवेड होगी यह डिवाइड नहीं होगा यह डिवी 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 डिवी हो गया ? अखे लास्थ हम क्या वन भी ? 994 यह है ? अब विट्या करना है ? यह लास्थ हम A plus N minus 1 on D 994 equal to A आपके पास 105 N9 पता हो D 1 1 2 minus 1 0 2nd minus 1st round 7 994 equal to 105 plus 7 N minus 7 इसे भी मुटिपला हो इसे भी होगा ? 994 plus 7 minus 105 equal to 7 N 1 1 1 minus 105 equal to 7 N 6 9 8 8 8 96 7 1 2 ताइम्स और 8 इनके बीच में 105 से लागर टिंपल मलब 994 तग 128 ऐसी वेर्यू है जो 7 से यह तो मुच्छा है कि हमें 3 digit में वो नमबर आप बता हो जो 7 से जिए बीजिवल हो या मैंटिपला हो जो ही मतलब हो है ? 128 नमबर अगर आप इनूजिली भी करोगे था 105,1,1,2,117,126 करते जब रज़र पे लास्ट में तोटली किचन नमर आने मलें लेकिन वो क्या है ? लंबा प्रोसेज है इस फॉर्मूले से शॉर्ट कर दोड़ से प्लियर ? नॉटकर